नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन DSSSB PGT 2020 इतिहास और चैप्टर का नाम है मध्यकालीन धार्मिक आंदोलन ए। इसका एक पार्ट और बनेगा बी से, और यह भाग 30 है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, बाबा फखरुद्दीन गज ए शंकर का मकबरा स्थित है। तो इनका मकबरा कहाँ पर स्थित है? बाबा फखरुद्दीन गज ए शंकर। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पाटन में। पाटन में है, और ये पाटन पड़ता है पाकिस्तान में। पाकिस्तान के मध्य पंजाब प्रांत में पड़ेगा ये पाटन। पाकिस्तान में भी एक पंजाब राज्य है, पाकिस्तान के मध्य प्रांत पंजाब में पाटन है। वहाँ पर जो है बाबा फखरुद्दीन गज शंकर का मकबरा है। औरंगाबाद में बीवी का मकबरा है, औरंगजेब ने बनवाया था यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 2 है सुमेलित करने के लिए। तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं, कौन किस संप्रदाय से संबंधित है। सूफी संप्रदाय यहाँ पर दिया गया है। देखिए अमीर खुसरो, तो अमीर खुसरो जो है चिश्तिया से संबंधित है, चिश्तिया संप्रदाय है सूफी संत का। मियाँ मीर, तो ये जो है कादरिया संप्रदाय से संबंधित हैं। शाह दौला दरियाई, तो ये सोहरावर्दिया से संबंधित हैं। शाह वली उल्लाह, ये जो है नक्शबंदिया से संबंधित है। यानी इस प्रकार ये सुमेलित हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्नलिखित में से किसने सूफी संप्रदाय में सर्वप्रथम फना का प्रयोग किया? फना का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? इसका आंसर हो जाएगा बी, अबू यजीद ने। अबू यजीद ने।
क्वेश्चन नंबर चार है, अधिकतर मुस्लिम लेखकों और कवि जिन्होंने हिंदी साहित्य को अपनी रचनाओं द्वारा योगदान दिया वे थे, वे कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा बी, सूफी संत या सूफीवाद के अनुयायी। क्वेश्चन नंबर चार है, देखिए दो बार रिपीट हो गया है, तो इसका भी आंसर हो जाएगा बी, सूफी संत या सूफीवाद के अनुयायी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सूफीवाद से नहीं जुड़ा है? कौन जो है सूफीवाद से नहीं जुड़ा है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, उलमा, या इसी को उलेमा कहा जाता है। उलेमा को जो है एक प्रकार के जो है इस्लामिक धर्म गुरु कहा जाता था उलेमा को। इसके अलावा जो है खानखा, जिसको खानका कहा जाता था, पीर और शेख, ये सब जो है सूफीवाद से जुड़े हैं, जबकि उलेमा जो इस्लाम धर्म गुरु को कहा जाता था। तो ये जो है सूफीवाद से नहीं जुड़ा है। क्वेश्चन नंबर छः है, यह विषय जो हिंदू विद्वानों द्वारा उपेक्षित किंतु मुस्लिम विद्वानों द्वारा रुचि का विषय रहा था, तो ये है इतिहास। <clears throat> इतिहास है जो इतिहास विषय जो है हिंदू विद्वान उसके बारे में ज़्यादा वर्णन नहीं किए, लेकिन मुस्लिम विद्वान जो है इतिहास के बारे में बढ़ चढ़ कर इसका वर्णन किए हैं, तो ये इतिहास ही है। क्वेश्चन नंबर सात है, कौन प्रसिद्ध सूफी संत अवध में पैदा हुए थे? अवध में कौन पैदा हुए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, नसरुद्दीन महमूद चिराग ए दिल्ली। नसरुद्दीन महमूद चिराग ए दिल्ली। हाँ, इनका जन्म जो है अवध के क्षेत्र जो पड़ता है अयोध्या में हुआ था, जबकि इनकी मृत्यु दिल्ली में हुई थी। ये चिश्ती सिलसिला के संबंध रखते थे। क्वेश्चन नंबर आठ है, दक्कन में चिश्तिया सिलसिला की प्रसिद्धि के कारण थे। दक्कन मीन्स दक्षिण भारत में, तो इनके प्रसिद्धि के कारण थे गेसु दराज। गेसु दराज दक्षिण में ये गेसु दराज जो है सूफी संत थे, दक्षिण में चिश्तिया सिलसिला को प्रचार किए थे। क्वेश्चन नंबर नौ है, महाभारत व रामायण का बांग्ला अनुवाद किसने करवाया? महाभारत व रामायण का बांग्ला अनुवाद किसने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा सी, नुसरत शाह। किसने करवाया था? नुसरत शाह ने।
नुसरत शाह करवाया था। ये जो है बंगाल का शासक था। क्वेश्चन नंबर दस है, भगवत गीता की टीका भावार्थ दीपिका के लेखक हैं। यानी भगवत गीता पर टीका लिखे गए जिसका नाम है भावार्थ दीपिका के लेखक हैं। इसके लेखक कौन है? तो इसका आंसर होगा ए ज्ञानेश्वर। कौन है? ज्ञानेश्वर। ये महाराष्ट्र के थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चिश्ती संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? चिश्ती संप्रदाय की, तो चिश्ती संप्रदाय की स्थापना भारत में की थी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से चिश्ती संप्रदाय का भारत में संस्थापक कौन माना जाता है? तो भारत में संस्थापक कौन माना जाता है, अभी वही क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा ख्वाजा मोइनुद्दीन। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सूफी मत में चिश्तिया शाखा का संस्थापक था? सूफी मत में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ख्वाजा अबू अब्दाल। यहाँ पर जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती नाम नहीं दिया है, तो ये जो है सूफी मत में चिश्तिया शाखा का ये संस्थापक था ख्वाजा अबू अब्दाल। क्वेश्चन नंबर चौदह है, महबूब ए इलाही उपाधि थी। महबूब ए इलाही उपाधि थी, किसकी उपाधि थी? तो ये उपाधि थी निजामुद्दीन औलिया की। महबूब इलाही किसकी उपाधि थी? निजामुद्दीन औलिया की। निजामुद्दीन औलिया जो है चिश्ती संत से संबंध था, ये चिश्ती संप्रदाय को मानता था ये। और इसके जो है क्वेश्चन नंबर चौदह है, देखिए दो बार रिपीट वही क्वेश्चन हो गया है, निजामुद्दीन औलिया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म हुआ था। शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म कहाँ हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा सी, बदायूं में। बदायूं जो है उत्तर प्रदेश राज्य में पड़ता है, ये उत्तर प्रदेश में बदायूं जिला है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निजामुद्दीन औलिया थे। निजामुद्दीन औलिया थे, क्या थे ये? इसका आंसर हो जाएगा बी, सूफी संत। निजामुद्दीन औलिया कौन थे? सूफी संत थे।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से किस सिलसिले से निजामुद्दीन औलिया संबंधित थे? ये सिलसिला पूछ रहा है, तो ये थे चिश्ती सिलसिला से या चिश्ती संप्रदाय कहते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित सूफी संत में से कौन मुजद्दिद या इसी को सुधारक के नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है शेख अहमद फारूक सर हिंदी को, शेख अहमद फारूक सर हिंदी को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी किस सिलसिले से संबंधित थे? तो ये संबंधित थे चिश्ती सिलसिले से, चिश्ती सिलसिले से थे। क्वेश्चन नंबर बीस है, उस सूफी संत का नाम बताइए जिसने दिल्ली में सात सुल्तानों का शासन देखा था। तो उनका नाम था शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती या निजामुद्दीन औलिया कह सकते हैं इनको। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से किसने भारत में सुहरावर्दी पंथ की स्थापना की थी? ये की थी शेख बहाउद्दीन जकारिया। क्वेश्चन नंबर बाईस है, शेख बहाउद्दीन जकारिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सुहरावर्दिया। क्वेश्चन नंबर तेईस है, शेख बहाउद्दीन जकारिया संबंधित थे तो सुहरावर्दी सिलसिला से। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारत में सुहरावर्दी सिलसिले को लोकप्रिय बनाने वाले सूफी थे, लोकप्रिय बनाने वाले सूफी थे। इसका आंसर हो जाएगा शेख बहाउद्दीन। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, दारा शिकोह किस सूफी संप्रदाय से संबंधित था? दारा शिकोह जो मुगल साम्राज्य का राजा था, औरंगजेब का ये भाई दारा शिकोह किस सूफी संप्रदाय से संबंधित था? तो ये संबंधित था कादरी संप्रदाय से, कादरी सिलसिले से। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसका अगला पार्ट भी बी में धार्मिक आंदोलन से भी अपलोड होगा कल। तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।